तो दोस्तों जब बेटा फिश का सेहत अच्छा रहता है तब दोस्तों बेटा फिश दिखने में बहुत ही खूबसूरत होता है, उससे नज़र हटाना दोस्तों बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मगर दोस्तों बेटा फिश का जब किसी भी तरीके का बीमारी लग जाता है तो उसके बाद उसका जो फिन है वो धीरे धीरे झड़ना स्टार्ट हो जाता है और उसका खूबसूरती बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि दोस्तों बेटा फिश का जो खूबसूरती होता है वो उसके फिन में होता है, जो कि उसके खूबसूरती में चार चांद लगाता है। तो किस तरीके से दोस्तों आप उसका फिन झड़ने से रोकोगे, मतलब फिन ड्रॉप डिजीज़ जो है वो किस तरीके से आप ठीक कर पाओगे, वो भी तीन मेडिसिन के मदद से, वो सब कुछ दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखो, क्योंकि हो सकता है आपके बेटा फिश में कभी ये फिन ड्रॉप डिजीज़ आ जाए और अगर आप मेरा ये वीडियो पहले से देख रखे देख के रखोगे तो आपको फ्यूचर में हेल्प होगा। और जिन लोगों के बेटा फिश में ये फिन ड्रॉप डिजीज़ हुआ है उन लोगों के लिए तो ये वीडियो जो है वो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए ये वीडियो को सीधा शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों दो बेटा फिश पे मेरा फिन ड्रॉप डिजीज़ हुआ है। अब दोस्तों फिन ड्रॉप डिजीज़ होने के पीछे दो रीज़न होता है। पहला, खराब पानी, जिस पानी में बहुत ज़्यादा अमोनिया होता है उस पानी में बेटा फिश को रखने से फिन ड्रॉप डिजीज़ होता है। दूसरा दोस्तों टेम्परेचर का फ्लक्चुएशन, मतलब बार बार पानी का जो टेम्परेचर है वो ऊपर नीचे होने की वजह से भी फिन ड्रॉप डिजीज़ होता है। तो मेरे लिए मेरे पास जो दो बेटा फिश है दोस्तों वो टेम्परेचर के फ्लक्चुएशन की वजह से फिन ड्रॉप डिजीज़ हुआ है, जो कि पीतम भाई के पास था। पीतम भाई दोस्तों इसको अच्छे से रख नहीं पाया है, उसके वजह से दोस्तों फिन ड्रॉप डिजीज़ इसमें आया है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं ये मछलियों को ठीक करके दिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग ठीक करोगे। तो पहली बात दोस्तों आपको नमक चाहिए होगा। नमक मतलब जो सॉल्ट होता है वो चाहिए होता है। तो दोस्तों नमक जो है मैं रॉक सॉल्ट यूज़ कर रहा हूँ, जो घर पे खाने वाला जो टाटा का नमक है वो आप लोग यूज़ मत करना, क्योंकि उस टाटा के नमक में दोस्तों आयोडीन होता है और आयोडीन दोस्तों मछली के लिए हानिकारक होता है, मतलब हार्मफुल होता है, मछली को नुकसान पहुँचाता है। तो घर में जो खाने वाला नमक होता है वो आप लोग यूज़ मत करना। ये जो नमक दिखा रहा हूँ इसको रॉक सॉल्ट बोला जाता है। ये रॉक सॉल्ट आपको दुकान में से दस रुपये में मिल जाएगा। ये रॉक सॉल्ट आप लोग यूज़ करना। अगर दोस्तों आपको बोलने में दिक्कत आएगा या फिर दिखाने में दिक्कत आएगा तो मेरे वीडियो में से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो ये सॉल्ट का, मैंने तो वीडियो में अच्छे से दिखा दिया है। तो ये इसका स्क्रीनशॉट लेके दुकानदार को जाके दिखाओ कि ये नमक मेरे को चाहिए। और जो लोग बंगाली हो, बंगाली लोगों के लिए बोल देता हूँ, इसको सोंदक लवण बोला जाता है बांग्ला में। तो दुकान में जाके आप लोग अगर बोलोगे सोंदक लवण चाहिए तो दुकानदार आपको ये नमक दे देगा। तो दोस्तों मैंने थोड़ा सा नमक एक कटोरे में ले लिया है, कटोरे में कंटेनर में जो भी बोलो, मैंने थोड़ा सा ले लिया है। और उस पानी में दोस्तों मैं थोड़ा सा मिथेनिल ब्लू डालूंगा। अब दोस्तों मिथेनिल ब्लू की बात हो ही रहा है तो मैं आपको एक तरीके से बोल देता हूँ, मिथेनिल ब्लू दोस्तों आप लोग हमेशा महंगा वाला ख़रीदना, अस्सी रुपये वाला जो रिडोल का आता है वो ख़रीदना। ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये दस रुपये वाला है, मगर दोस्तों मैं जहाँ से ख़रीद रहा हूँ वहाँ पे पूरा फैक्ट्री है मिथेनिल ब्लू का, और उन लोगों के ऊपर मेरा पूरा ट्रस्ट है, मतलब भरोसा है कि वो लोग किसी भी तरीके का मिलावट वगैरह फ्रॉड वगैरह नहीं करता है, तो इसीलिए मैं उनसे ख़रीदता हूँ।
अगर दोस्तों आपको लगता है कि आप जहाँ से ख़रीद रहे हो उसमें किसी भी तरीके का मिलावट वगैरह है तो आप लोग वहाँ से मत खरीदो। थोड़ा सा महंगा वाला रिडॉल का जो कंपनी का आता है वो आप लोग ख़रीद के यूज़ करो, वो अच्छा रहेगा। तो दोस्तों मैंने जो नमक था, मतलब जो रॉक सॉल्ट था, उसमें थोड़ा सा मिथाइल ब्लू ऐड करके अभी हिला रहा हूँ। अब दोस्तों कितने मतलब कितने मात्रा मात्रा में, कितना क्वांटिटी में, मात्रा में बोल रहा हूँ, बांग्ला में बोल रहा था, तो कितने क्वांटिटी में मैंने दोस्तों इसको यूज़ किया है, तो सीधी भाषा में बोला जाए दोस्तों एक जो चम्मच होता है, एक चम्मच मैंने सॉल्ट यूज़ किया है और एक चम्मच मैंने मिथाइल ब्लू यूज़ किया है। और मैं थोड़ा सा पुराना पानी इसमें ऐड करने वाला हूँ। अब दोस्तों पुराना पानी से मेरा मतलब है कि एक हफ्ता पुराना पानी है मेरे पास, मगर आपके पास अगर दस दिन या फिर उससे भी ज़्यादा पुराना पानी है वो यूज़ करो। जितना पुराना पानी होगा उतना अच्छा होगा। तीन दिन पुराना से ऊपर होना चाहिए, मिनिमम तीन दिन पुराना होना ही चाहिए। और दोस्तों मेरा ये जो पानी है दोस्तों इतना दिन रखा हुआ था, इसलिए देखिए आयरन का एक लेयर उसके ऊपर पूरी तरीके से आ चुका है। और मेरा उंगली पे देख लीजिए दोस्तों जो मिथाइल ब्लू का स्पॉट होता है वो रह गया है। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको हटने में, बाकी सब दोस्तों ठीक है। तो दोस्तों मैं अभी थोड़ा सा पानी उठा लेता हूँ और पानी उठा उठाते टाइम दोस्तों मैं थोड़ा सा इसे मैं हिला लूँगा। हिलाने के बाद दोस्तों जितना भी मिथाइल ब्लू है, जितना भी सॉल्ट है, वो सब कुछ पानी में अच्छे से घुल जाएगा और यही पानी दोस्तों हमको चाहिए। अब दोस्तों ये पानी मछली में डायरेक्ट डालना नहीं है, डायरेक्ट अगर डाल दोगे मछलियाँ मर जाएगा। क्यों मर जाएगा दोस्तों, वीडियो में आगे आपको मैं समझाऊंगा। तो वीडियो को कांस्टेंट देखते रहो, वीडियो को बीच में छोड़ के जाओगे तो आप लोगों का ही नुकसान है। क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने डाफनिया कल्चर के ऊपर एक वीडियो बनाया था, उस पर दोस्तों मैंने बताया था कि जो ऑयल केक होता है, ऑयल केक डाल के डाफनिया आप कल्चर कर पाओगे। एक बंदे ने क्या किया दोस्तों, डायरेक्ट मॉली फिश के टैंक पे वो ऑयल केक बहुत ज़्यादा डाल दिया, तो पानी में अमोनिया स्पाइक होकर मॉली फिश मर गया। तो उस बंदे ने क्या किया था दोस्तों, वीडियो पूरा देखा नहीं था। इसी तरीके से दोस्तों आप लोग गलतियाँ करते हो, वीडियो पूरा देखा करो, पूरा वीडियो देखोगे तो आप लोगों का ही फ़ायदा है। मैं डिटेल में समझाता हूँ। और कुछ लोग दोस्तों वीडियो का लेंथ देखता है कि भाई दस मिनट का वीडियो है, पंद्रह मिनट का वीडियो है, इतना लंबा वीडियो देख के मेरा क्या फ़ायदा है। तो भाई आप लोगों का ही नुकसान है, बाद में आप लोग ही पछताओगे, क्योंकि वीडियो में मैं ऑलरेडी डिटेल में सब कुछ समझा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों पहले मैंने ये बेटा फिश उठा लिया था, मेरे को सब याद नहीं था कि दो कंटेनर पे डालना है, दो मछलियाँ चाहिए, मछली के लिए ये ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, तो मैं दो कंटेनर पे डाल लूँगा। अब दोस्तों बारी आता है मेन पॉइंट का, ऑपरेशन का, मेन ऑपरेशन का। दोस्तों पाँच सेकंड से लेकर सात सेकंड तक, अच्छे से सुन लो मेरी बात को, पाँच सेकंड से लेकर सात सेकंड तक इस पानी पे आपको मछली को रखना है, क्योंकि ज़्यादा टाइम तक इस पानी पे अगर मछली को रखोगे तो आपका मछली मर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस इस जो पानी है, ये पानी पे थोड़ा ज़्यादा ही सॉल्ट मैंने यूज़ किया है, तो इतना ज़्यादा सॉल्टी वाटर बेटा फिश बर्दाश्त नहीं कर पाएगा।
तो कम से कम आप लोग पाँच सेकंड से लेकर सात सेकंड तक उस पानी पे बेटा फिश को रखो, उसके बाद उठा लो, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ये देख लो, मैंने सिर्फ और सिर्फ पाँच सेकंड तक रखा था, उसके बाद मैंने उठाने के लिए हाथ डाल दिया, क्योंकि मेरे को पता है मछली को पकड़ने जाऊंगा तो और दो सेकंड मेरा बर्बाद हो जाएगा। ये दोस्तों पाँच से सात सेकंड तक ही मैं रखने वाला हूँ, उससे ज़्यादा नहीं। अगर उससे ज़्यादा रख दूँगा, अगर बीस सेकंड पच्चीस सेकंड रख दूँगा तो मछलियाँ मर जाएगा दम घुट के। तो दोस्तों देखिए पाँच से सात सेकंड रखने की वजह से मछलियाँ थोड़ा सा शांत हो गया है, मगर दो तीन मिनट के अंदर ये फिर से एक्टिव हो जाएगा, फिर से खाने पीने लग जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने क्यों किया, क्योंकि दोस्तों ये जो पानी है उसमें मिथेनॉल ब्लू है और सॉल्ट है, और ये दोनों चीज़ क्या करता है दोस्तों, मछली के शरीर पे जितना भी फंगस वगैरह लगा हुआ है वो सब कुछ अपने अंदर खींचने लग जाता है। तो दोस्तों ये मैंने ट्रीटमेंट तो कर लिया है। ट्रीटमेंट करने के बाद दोस्तों बेटा फिश जिस टैंक पे था उस टैंक पे मैं मिथेनॉल ब्लू वगैरह कुछ भी नहीं डालने वाला हूँ, सॉल्ट वगैरह कुछ भी नहीं डालने वाला हूँ। सिर्फ और सिर्फ एक आर्मोड लीफ का जो पत्ता होता है वो मैं डालने वाला हूँ, क्योंकि आप लोगों को पता है आर्मोड लीफ का जो पत्ता होता है उस वो पानी को रेड बना देता है, क्योंकि उसमें से टैनिन एसिड निकलता है। तो टैनिन एसिड दोस्तों क्या करता है, बेटा फिश का जितना भी फिन वगैरह टूट चुका है वहाँ पे टैनिन एसिड जाके चिपक जाता है और किसी भी तरीके का बैक्टीरिया फंगस वगैरह का जो बाहरी अटैक होता है वो करने के लिए रोकता है। तो बेटा फिश को क्या होता है, हील करने में भी आसानी होता है। मतलब हम लोग क्या करते हैं, हमारे शरीर पे कहीं भी तरीके का घाव हो गया है, कट गया है, तो हम लोग बोरोलिन वगैरह लगा देता है, किसी भी तरीके का मलहम वगैरह मतलब क्रीम वगैरह लगा देते हैं। तो उसी तरीके का दोस्तों पानी में तो किसी भी तरीके का क्रीम हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। तो ये जो आर्मोड लीफ हम मैं डाल रहा हूँ वो एक तरीके का क्रीम समझ लो रिलीज़ कर रहा है, जो कि बेटा फिश के फिन पे जाएगा, फिन ठीक कर देगा। तो दोस्तों क्या क्या मेडिसिन मैंने यूज़ किया है उसका डिस्क्रिप्शन आपको बता देता हूँ। ये जो मिथेनॉल ब्लू मैंने यूज़ किया था ये mainly antibacterial anti fungal property है इसमें। सीधी भाषा में बोला जाए तो किसी भी तरीके का फंगस वगैरह रोक देता है ये मिथेनॉल ब्लू। और दोस्तों ये दूसरा जो मेडिसिन मतलब जो सॉल्ट है वो पानी का खारा पानी यानी कि जो सॉल्टनेस है उसको बढ़ा देता है। बढ़ाने से दोस्तों क्या होता है, कोई भी तरीके का बैक्टीरिया अगर मछली के शरीर पे, मछली के फिन पे रहा है तो वो बैक्टीरिया से जितना भी पानी है वो खींच लेता है सॉल्ट के वजह से, तो बैक्टीरिया उसी पानी पर रहते हुए सूख के मर जाता है। बैक्टीरिया पानी पर रहता है फिर भी सूख के मर जाता है। तो मैंने सॉल्ट के बारे में भी बता दिया। और ये जो आलमंड लीफ है इसके बारे में तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है वीडियो में कि आलमंड लीफ जो टैनिन रिलीज़ करता है उसके वजह से मछली को अपने आप को हील करने में थोड़ा सा आसानी होता है। क्योंकि जैसे कि मैंने बताया जो बोरोलिन या फिर किसी भी तरीके का क्रीम हम लोग लगाते हैं तो हम लोगों को जैसे अच्छा लगता है मछली को भी इसी तरीके से अच्छा लगता है। तो ये तीन मेडिसिन सिर्फ और सिर्फ ये तीन ही मेडिसिन मैं यूज़ करता हूँ और किसी भी तरीके का मेडिसिन मैं यूज़ नहीं करता हूँ। और दोस्तों जो लोग वीडियो को एंड तक देखते हो उन लोगों को तो पता ही है मेरे हर एक वीडियो के एंड में एक सरप्राइज़ रहता है। चाहे मैं वीडियो के स्टार्टिंग में वो सरप्राइज़ के बारे में थोड़ा सा हिंट दूँ या फिर ना दूँ, मेरे हर एक वीडियो के स्टार्ट एंड में, स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, एंड में एक सरप्राइज़ रहता है। तो दोस्तों इस वीडियो के भी एंड पे एक सरप्राइज़ है। तो अभी स्क्रीन पे आप जो भी बेटा फिश देख रहे हो ये सब मेल देख रहे हो, मगर दोस्तों बेटा फिश फ्लेयरिंग नहीं कर रहा है, एक दूसरे पे ऊपर अटैक नहीं कर रहा है। इसके पीछे रीज़न क्या है? बेटा फिश तो पूरा स्वस्थ दिख रहा है, तंदुरुस्त दिख रहा है, फिर भी दोस्तों वो एक दूसरे के ऊपर अटैक क्यों नहीं कर रहा है, इसका क्या रीज़न है दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताओ। मैं दोस्तों बताऊंगा नहीं, मैं ये इसका जो रीज़न है फोर के सब्सक्राइबर होने के बाद बताऊंगा, जो कि कल ही हो जाएगा मेरे हिसाब से। अभी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ तीस सब्सक्राइबर बाकी है, मतलब थर्टी सब्सक्राइबर बाकी है। तो फोर के सब्सक्राइबर हो जाने के बाद वो स्पेशल वीडियो दोस्तों मेरे चैनल पे अपलोड करूंगा। आज दोस्तों थोड़ा सा मेरे को जल्दी था, तो जल्दबाजी में दोस्तों आप लोगों को जितना भी इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो मैंने दे दिया है। तो ये वाला वीडियो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताना, क्योंकि आप लोगों का जो इन्फॉर्मेशन होता है वो मैं लेता हूँ, लेने के बाद वीडियो बनाता हूँ। इन्फॉर्मेशन से मेरा मतलब है कि आप लोगों का जितना भी दिक्कत वगैरह आता है फिश हॉबी में, चाहे आप लोगों का बेटा फिश ब्रीडिंग सक्सेसफुल नहीं हो रहा है तो क्यों उसके ऊपर दिक्कत आ रहा है, चाहे उसका मेल जो बेटा फिश जो है वो अंडों को खा रहा है या फिर फीमेल बेटा फिश अंडा नहीं दे रहा है, बहुत सारा प्रॉब्लम आता है। किसी किसी का दोस्तों ऐसा हो रहा है कि उसने ब्रीडिंग भी सक्सेसफुली कर लिया है मगर उसका जो फ्राई है वो मर रहा है, या फिर कोई कोई लोगों का दोस्तों से यही प्रॉब्लम है कि उसका जो मेल बेटा फिश है कि बबल नेस्ट ही नहीं बना रहा है। तो दोस्तों ये सब प्रॉब्लम के बारे में आप लोग कमेंट करते हो तो ही मैं वीडियो बना पाता हूँ। तो इसी तरीके का दोस्तों कमेंट आप लोग करते रहो, इसी तरीके का वीडियो मैं लाता रहूँगा। तो ये वाला वीडियो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताना। और हाँ दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले दोस्तों मैंने सुना था कि आप लोगों में से कुछ लोगों के पास कुछ बेटा फिश ऐसा आ गया है जो बेटा फिश बबल नेस्ट तो बना रहा है मगर फीमेल को मार रहा है। मैं मेल बेटा फिश की बात कर रहा हूँ, वो अच्छे से बबल नेस्ट बना रहा है मगर फीमेल को ऐसा मार रहा है कि फीमेल मतलब पूरी तरीके से डैमेज होकर एक्सपायर हो रहा है, मर रहा है। तो दोस्तों उसके ऊपर मैं एक वीडियो लाने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग ब्रीडिंग पे बैठा होगे, एक भी मेल फीमेल के ऊपर अटैक नहीं करेगा। तो दोस्तों उस वीडियो के लिए वेट करना। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.